हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज मैं जानकारी देने आया हूं MNS BSc नर्सिंग के बारे में। मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में BSc नर्सिंग कोर्स कैसे करें, आर्मी में किस प्रकार से हम नर्सिंग ऑफिसर बन सकते हैं, ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब, वो भी नर्सिंग फील्ड में और वो भी डिफेंस में, कैसे मिल सकती है, क्या ये पॉसिबल है? बहुत ही बड़ी जानकारी दे रहा हूं और बहुत से लोगों को यह पता ही नहीं है कि एमएनएस है क्या, मिलिट्री नर्सिंग सर्विस क्या है, कैसे ट्वेल्थ बायो का स्टूडेंट डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब कर सकता है और फ्री में BSC नर्सिंग भी उसको मिलिट्री के द्वारा करवाई जाती है। क्या प्रोसीजर है, क्या eligibility criteria, age criteria, admission process है, क्या मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में BSc नर्सिंग कोर्स करने के लिए नीट कंपलसरी है, क्या यहाँ पे बॉयज अप्लाई कर सकते हैं या केवल गर्ल्स के लिए ये कोर्स है, कितने कॉलेज हैं एमएनएस के जो BSC नर्सिंग की ट्रेनिंग करवाने के बाद जो है आर्मी में डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब देते हैं, कैसी होती है इनकी ट्रेनिंग, क्या इसके लिए केवल नीट का एग्जाम देना कंपलसरी है या और भी कोई एग्जाम होता है, क्या इसके लिए कोई मेडिकल फिटनेस, हेल्थ चेकअप जैसा प्रोसीजर भी होता है क्या, क्या इसमें इंटरव्यू भी होता है क्या। बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। बहुत अच्छी जानकारी होने वाली है। मैं आपसे निवेदन करूंगा इस वीडियो को जितना ज्यादा शेयर कर सकते हैं प्लीज शेयर करिएगा। सबसे पहले तो बच्चों मिलिट्री नर्सिंग सर्विस एमएनएस, ये बच्चों हमारी जो आर्म्स फोर्स हैं, हमारी इंडिया की जो आर्मी है, आर्मी के जितने भी बड़े बड़े हॉस्पिटल होते हैं उन हॉस्पिटल में जितने भी नर्सिंग ऑफिसर्स लगे होते हैं वो BSC नर्सिंग कंप्लीट करने के बाद ही ज्वाइन करते हैं। आर्मी के जो हॉस्पिटल होते हैं उनमें BSC नर्सिंग और BSC नर्सिंग के बाद जॉब, ये एक कनेक्टेड प्रोसेस है। मतलब ये कि गवर्नमेंट ही आपको BSC नर्सिंग करवाएगी और फिर उस हॉस्पिटल में जॉब भी प्रोवाइड करेगी। लेकिन कैसे, देखिए सबसे पहले तो एमएनएस का फॉर्म कौन भर सकता है, मिलिट्री नर्सिंग सर्विस का जो फॉर्म है ये कौन अप्लाई कर सकता है। तो देखिएगा एमएनएस का जो फॉर्म है वो केवल गर्ल्स अप्लाई कर सकती हैं जिनके ट्वेल्थ में बायोलॉजी सब्जेक्ट हैं। बायो सब्जेक्ट वाली जो गर्ल्स हैं वो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकती है। सेकंड पॉइंट है कि फॉर्म अप्लाई के लिए मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए। यहाँ पे मिनिमम एज का क्राइटेरिया तो डिफेंस में होता ही है, तो बिल्कुल यहाँ पे मिनिमम एज का क्राइटेरिया है 17 से लेकर के 25, 17 से 25 वर्ष एज होनी चाहिए, 17 से कम नहीं और 25 से ऊपर नहीं। एज में कोई अलग से छूट नहीं है। अब देखिएगा, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2000 से 2007, सॉरी 1999 से आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1999 से 2007 के बीच होनी चाहिए। जिन कैंडिडेट की अभी 17 साल एज कंप्लीट नहीं हुई है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि 17 ईयर एज अगर आपकी 31 दिसंबर 2024 में कंप्लीट हो रही है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ 2007, 2006, 2005, 4, 3, 2, 1 है तो आप भर सकते हैं। आपकी डेट ऑफ बर्थ 2008 है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। ओके, अब देखिए military nursing service, military nursing service के जो कॉलेज हैं एमएनएस के, BSC नर्सिंग के इंडिया में कुछ गवर्नमेंट कॉलेज है। उन गवर्नमेंट कॉलेज में BSC नर्सिंग में आपको एडमिशन तभी मिलेगा बच्चों जब आप नीट का एग्जाम देते हैं। मतलब ये कि एमएनएस में MNS में BSC नर्सिंग के BSC नर्सिंग के कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, नीट का फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा, नीट का एग्जाम देना पड़ेगा और नीट के एग्जाम को क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी जाकर के आप आगे एमएनएस के लिए क्वालिफाई हो पाएंगे। तो सबसे पहले जिनको भी मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में जाना है, जिनको मिलिट्री के हॉस्पिटल्स के अंदर नर्सिंग ऑफिसर्स बनना है, जिनको ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब चाहिए, लाखों में पेमेंट होता है बेटा, बहुत अच्छी जॉब है, है ना, बहुत अच्छी जॉब है। अब देखिएगा तो सबसे पहला काम अभी आपका केवल एक ही है और वो है नीट का फॉर्म अप्लाई करिए। आप क्या करना है, आपको नीट का फॉर्म अप्लाई करना है। ये देखिए नोटिफिकेशन आप देख सकते हो कि जो है, मैं आपको नीट का जो अभी हाल ही में नोटिफिकेशन आया है मैं उसमें ही डायरेक्ट दिखा देता हूं। ये देखिएगा अभी नोटिफिकेशन आया है बच्चों, ये नीट का, नीट के अभी जो है फॉर्म निकल चुके हैं, ठीक है ना, नीट के फॉर्म निकल चुके हैं और नीट के फॉर्म जो है वो 9 फरवरी से लेकर के 9 मार्च तक भरे जाएंगे। ये आप देख सकते हैं 9 फरवरी से 9 मार्च तक जो है फॉर्म भरे जाएंगे। और इस फॉर्म में ये नोटिफिकेशन आप देख देखिएगा। हाँ जी, ये आप नोटिफिकेशन देखिए, MNS military nursing service aspirant seeking admission to BSc nursing course being conducted at Arms Force Medical Service Hospital for year 2024 are required to qualify the NEET. The NEET UG score will be used for short listing for selection to the 4 year BSc nursing course. यानी जिनको मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में जाना है, जिनको मिलिट्रीज के जो नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज हैं और जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं उनमें एडमिशन लेना है, तो उनको पहले नीट का एग्जाम देना पड़ेगा। इतनी बात समझ आ गई? बिल्कुल। और एमएनएस के BSC नर्सिंग के कॉलेज कौन कौन से हैं वो भी आपको दिखा देता हूं, कहां कहां पे कॉलेज हैं, है ना। तो देखिए बच्चों, कॉलेज में आपको दिखाता हूं। सबसे पहला कॉलेज है बच्चों पुणे में, AFMC पुणे, इंडिया का सबसे टॉप BSC नर्सिंग का कॉलेज है। इसमें 40 सीट है टोटल। फिर अगला है बच्चों आपका CHEC कोलकाता, ये कोलकाता के अंदर कॉलेज है। अगला अगला आपका बच्चों कॉलेज है INSH अश्विनी मुंबई, ये मुंबई के अंदर है। चौथा जो कॉलेज है बच्चों वो है आपका AHR&R, ये न्यू दिल्ली में है। अगला है बच्चों CHCC, ये लखनऊ में है। और अगला है CHAF, ये आपका बेंगलुरु में है। ये टोटल 6 कॉलेज है बच्चों, और जिनमें टोटल 220 सीट है। टोटल कितनी सीट है भाई एमएनएस की? 220 सीट है MNS BSc नर्सिंग की। इन गवर्नमेंट कॉलेज जैसे कोलकाता है, पुणे है, मुंबई है, दिल्ली है, लखनऊ है और बेंगलुरु है, ये 6 कॉलेज है। और इनमें आपको एडमिशन तभी मिलेगा जब पहले आप नीट का फॉर्म भरेंगे। तो क्या सर डायरेक्ट नीट का फॉर्म भरने से कॉलेज मिल जाएगा? नहीं। देखिए सबसे पहले तो बच्चों पहला स्टेप है नीट का फॉर्म भरना। तो देखो मैं सिलेक्शन का पूरा प्रोसीजर आपको बता रहा हूं। सबसे पहले ही पहले क्या होगा, आप नीट का फॉर्म भरेंगे। नीट का फॉर्म अप्लाई करने के बाद नीट का आप एग्जाम देंगे, है ना। नीट के एग्जाम में बच्चों आपको बायो के 90 क्वेश्चन अटेंड करने हैं, केमिस्ट्री के 45 और फिजिक्स के 45 क्वेश्चन अटेंड करने हैं। टोटल आपको 200 में से बच्चों 180 क्वेश्चन अटेंड करने हैं, 720 नंबर का आपका जो है पेपर होगा। और प्रत्येक जो बच्चों क्वेश्चन आता है नीट में वो चार नंबर का आता है और नीट में नेगेटिव मार्किंग भी होती है, है ना। बिल्कुल। अगर आप एमएनएस में जाना चाहते हैं तो आपको 720 में से बच्चों मिनिमम कम से कम क्वालिफाई करने के लिए कम से कम बच्चों आपको जो है 420 से लेकर के 520 के बीच में भी अगर आप नंबर लेके आ जाओगे या 430 से 530 के बीच नंबर लेके आ जाओगे तो लगभग आपको कॉलेज जो है, सॉरी लगभग आप एमएनएस में क्वालिफाई हो जाएंगे, है ना। 430, 450, 500, 510, 520, 550, है ना। तो आपके 400 से ऊपर स्कोर होना चाहिए तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। जैसे ही नीट में नीट नीट में आपका अच्छा स्कोर आ गया, है ना, आपको एमबीबीएस नहीं मिलता है। भाई पहला तो प्रयास नीट में सभी का रहता है कि मुझे एमबीबीएस मिले, लेकिन जब एमबीबीएस नहीं मिलता है किसी गर्ल्स कैंडिडेट को और नर्सिंग में जाना है तो ये बेस्ट ऑप्शन है। इसके बाद आपको क्या करना है, अब देखिए मैं दूसरा तरीका आपको बताता हूं। आपने सबसे पहले किसका फॉर्म भरा, नीट का फॉर्म अप्लाई कर लिया। अब देखिए नीट का एग्जाम होने के बाद, नीट का एग्जाम होने के बाद मिलिट्री नर्सिंग सर्विस का फॉर्म निकलता है। एमएनएस का आपको फॉर्म भी अप्लाई करना पड़ेगा। क्या भरना पड़ेगा, एमएनएस का आपको जो है फॉर्म अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है ना। और एमएनएस के फॉर्म की केवल आपकी फीस कितनी लगती है, दो सौ रुपये फीस लगती है। और एमएनएस के फॉर्म अप्लाई करने की वेबसाइट क्या है, देखो, join join Indian army dot N I C dot in, J I A, बेटा ये वेबसाइट है join Indian army dot N I C dot in. इस वेबसाइट पर एमएनएस के फॉर्म अप्लाई होते हैं। फॉर्म जब भी निकलेंगे मैं अपडेट देता रहूंगा आपको। वैसे नीट का एग्जाम होने के बाद जब नीट का रिजल्ट आता है तब इसके फॉर्म अप्लाई होते हैं, है ना। बिल्कुल जी। फिर नीट का स्कोर आपको जो है जब आप फॉर्म अप्लाई करते हो, जब आप फॉर्म भरते हो ना बेटा, तो उसमें आपको अपना नीट का स्कोर लिखना पड़ता है कि भाई आपके नीट में कितने मार्क्स आए हैं, है ना। फिर जितनी भी लड़कियां फॉर्म अप्लाई करती है उनकी मेरिट बनती है और उनको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाता है, है ना। बिल्कुल। अब इसके बाद क्या होगा, आपका नीट का रिजल्ट आ गया, आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया, है ना, ये पहला स्टेप है आपका। सेकंड स्टेप में क्या होगा, जैसे नीट में अच्छे नंबर आ गए और आप सेलेक्ट हो गए, आप क्वालिफाई हो गए फर्स्ट स्टेप में। अब होगा बेटा सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में एमएनएस के द्वारा मिलिट्री का खुद का एक बोर्ड है बच्चों, वो बोर्ड आपका एक टेस्ट लेगा और और वो जो टेस्ट होता है वो बड़ा नॉर्मल टेस्ट होता है। उस टेस्ट में एक तो जनरल आईक्यू लेवल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक जनरल इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टोटल 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने? 40 क्वेश्चन का ऑनलाइन टेस्ट होता है और प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, तो 80 मार्क्स का, 80 नंबर का एक टेस्ट होता है। और वो टेस्ट कौन लेता है? एमएनएस लेता है बेटा। वो ऑनलाइन टेस्ट होता है, है ना, बिल्कुल। ये नीट के रिजल्ट आने के कुछ दिनों के बाद ये टेस्ट होता है, है ना, बिल्कुल जी। अब इस टेस्ट में कैसे क्या क्वेश्चन आते हैं वो तैयारी हम आपको करवा देंगे, है ना, बिल्कुल। पहले आप नीट को करेक्ट करिए। इसके बाद, इसके बाद तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप जैसे ही आप इस, इसको पास करना है केवल, इसमें अगर टॉप का स्कोर नहीं भी आएगा तो चलेगा। जैसे ही आपने बच्चों ये जीआई और जीई का टेस्ट दिया और आपने इसको क्वालिफाई कर दिया, इसके बाद वहां पर बच्चों आपका जो है इंटरव्यू होगा। एमएनएस बोर्ड के सामने आपको काउंसलिंग के दौरान इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, कुछ नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जाएंगे और फिर आपका मेडिकल होगा। मेडिकल होने के बाद में आपको कॉलेज के अंदर एडमिशन दे दिया जाएगा, सीट दे दी जाएगी। इस तरह का प्रोसीजर होता है बेटा। ये एमएनएस का प्रोसीजर है, है कि नहीं? बिल्कुल। अगर कोई भी आप में से कैंडिडेट जो मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में जाना चाहता है तो उनको अभी से अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। वैसे तो नीट की पहले तैयारी करनी ही थी, अगर किसी ने अभी भी तैयारी शुरू नहीं की है तो आप तैयारी शुरू कर दीजिए। कोई स्टूडेंट अगर अगले सेशन के लिए 2025 के लिए भी प्रिपरेशन करना चाहता है तो Vijay Education app में हम ब्रह्मास्त्र बैच के द्वारा इसकी प्रिपरेशन करवाते हैं, बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हैं और हम गाइड भी करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप Vijay Education से पढ़ें, है ना, मैं तो बस ये कहता हूं कि मैं जो जानकारी देता हूं आप उसे आगे से आगे हमारे बहनों तक, हमारी बेटियों तक पहुंचाएं, ताकि लोगों में एक जागरूकता आए, लोगों को जानकारी मिले, है ना, बिल्कुल। तो बात आपके समझ में भी आ गई होगी कि ये मिलिट्री नर्सिंग सर्विस है क्या, है ना। मैं एक छोटी सी जानकारी देकर के इस वीडियो को एंड करना चाहूंगा। देखिए, एमएनएस मिलिट्री नर्सिंग सर्विस पूरे भारत में इसके छह कॉलेज हैं। उन छह कॉलेजों में सबसे पहले आपको हमारा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो, जो डिफेंस मिनिस्ट्री है, वो डिफेंस मिनिस्ट्री बच्चों आपको क्या सबसे पहले BSC नर्सिंग कोर्स में एडमिशन देगी।
एडमिशन के दौरान आपको नर्सिंग की ट्रेनिंग करवाई जाती है। चार साल तक BSc नर्सिंग कोर्स फ्री में करवाया जाता है। फ्री में आपको हॉस्टल फैसिलिटी मिलती है। अगर सिलेक्शन हो गया तो आपका बाद में चार साल तक एक भी पैसा नहीं लगेगा और पांचवें साल आपको नौकरी मिल जाएगी, गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी। कुल मिलाकर के आपको ट्वेल्थ के बाद सीधी जॉब मिल रही है। लेकिन ये जो छह कॉलेज है बेटा एमएनएस के, है ना, इनमें केवल जो लड़कियां हैं ट्वेल्थ बायो की जो गर्ल्स हैं वही अप्लाई कर सकती हैं और आपका एज सत्रह से पच्चीस के बीच होना चाहिए, है ना। बिल्कुल जी। पहले आप नीट का फॉर्म भरिए, नीट का जब रिजल्ट आएगा तो उस समय एमएनएस का फॉर्म निकलेगा। नीट का फॉर्म भरने के बाद आपको एमएनएस का फॉर्म भरना है, है ना। एमएनएस का फॉर्म भरोगे तो वहां नीट का स्कोर आपको अपडेट करना है। नीट का स्कोर अपडेट करोगे तो इसके बाद आपका जो है काउंसलिंग स्टार्ट होगा। काउंसलिंग में सबसे पहले आपके जो है नीट के नंबरों के बेस पे एक मेरिट बनेगी और उस मेरिट में जो भी बच्चियां चयनित होगी उन लड़कियों के लिए एमएनएस बोर्ड एक टेस्ट लेगा, नॉर्मल बेसिक टेस्ट, और टेस्ट के साथ इंटरव्यू भी होगा और मेडिकल होगा और इसके बाद आपको कॉलेज अलॉट हो जाएंगे बेटा, है ना। बिल्कुल। तो ये पूरा प्रोसीजर है एमएनएस का, क्योंकि लगातार मेरे से काफी स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर क्या एमएनएस के लिए नीट जरूरी है? तो जी हाँ, नीट बिल्कुल जरूरी है। पहले बच्चों बिना नीट के एडमिशन होता था, अब नीट कंपलसरी कर दिया है। पहले अलग से एमएनएस खुद अपना एग्जाम करवाता था, लेकिन अब नीट कंपलसरी कर दिया है, है ना। और मैं आपको इसकी वेबसाइट भी बता देता हूं, है ना, बिल्कुल। लेकिन पहले आप 9 मार्च तक नीट का फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, ये नीट का फॉर्म भरा जा रहा है। एक बात मैं और बता दूं, BSC नर्सिंग के लिए एम्स के जितने भी कॉलेज हैं वो भी BSC नर्सिंग करवाते हैं। उनमें केवल एम्स अलग से एग्जाम लेता है, बाकी कोई इंटरव्यू और मेडिकल टेस्ट वगैरह कुछ नहीं होते। इसी तरह से सभी राज्यों में राज्य स्तर पर भी BSC नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं। यूपी का अलग, बिहार का अलग, राजस्थान का अलग, एमपी का अलग, और उनमें लड़के और लड़कियां दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। तो आप BSC नर्सिंग ही करना चाहते हैं तो केवल आप एक फॉर्म अप्लाई ना करें, एक से ज़्यादा फॉर्म भरें, क्योंकि सभी का सिलेबस एक ही जैसा है, है ना। तो आपको जब आप एग्जाम दे दें और जब काउंसलिंग हो तो काउंसलिंग के समय जो भी बेस्ट कॉलेज आपको मिले आप उसका चुनाव कर सकते हैं। अब देखिएगा तो ये नीट का फॉर्म भरने की लास्ट डेट 9 मार्च है। नीट का एग्जाम कब है वो भी आपको बता देता हूं, है ना। नीट का जो आपका एग्जाम है वो है 5 मई को। नीट का एग्जाम आपका 5 मई को है, ये भी मैं आपको बता देना चाहता हूं, है ना। और इस एमएनएस के लिए हम Vijay Education ऐप में फ्री टेस्ट सीरीज भी चलाने वाले हैं थोड़े दिनों के बाद।
आप फ्री टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, पेड टेस्ट सीरीज भी हम लोग चलाएंगे एमएनएस की, उनको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये Vijay Education है जो हमारे देश की जो बेटियां हैं वो कैसे आगे बढ़ें, हमारे जो छोटे छोटे गांवों से आने वाली जो बेटियां हैं, जो बच्चियां हैं, वो कैसे आगे बढ़ें, इसके लिए मैं प्रयासरत हूँ, है ना। मैंने पिछले साल भी यहाँ से दो तीन बच्चियों को जो है, अगर मैं बात करूँ पुणे की या मैं बात करूँ लखनऊ की, तो मैंने उनको गाइड किया है, मैंने उनको भेजा है। और मेरा प्रयास है कि इस बार मैं एमएनएस के अंदर कम से कम 10 से 15 बेटियों को गाइड करके भेजूं। मेरा टारगेट और ज़्यादा है, मेरा टारगेट 50 का है, लेकिन मैं चाहता हूं कि कम से कम मैं 10 से 15 बच्चियों को इन कोर्सेस में एडमिशन दिलाऊं, ठीक है ना। मैं तमाम मेरी जितनी भी बहनें इस वीडियो को देख रही हैं, प्लीज़ आप शेयर करना, हो सकता है आप भी इन मिलिट्री नर्सिंग सर्विस में जाएं। बहुत ही बेसिक क्राइटेरिया है, कोई ज़्यादा टफ चीज़ नहीं है। सरकारी नौकरी मिलेगी, ज़िंदगी बदल जाएगी आपकी, बहुत ज़्यादा फैसिलिटी मिलेगी, ठीक है ना। कई पीढ़ियाँ जो हैं वो संवर जाएगी, है ना। सपना होता है लोगों का एमएनएस में जाने का, है ना। सीधी ट्वेल्थ के बाद गवर्नमेंट जॉब है, अच्छी पढ़ाई करो, अच्छी तैयारी करो। मैं एक बड़े भाई के तौर पर आपको गाइड करने के लिए तैयार हूँ। फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आए तो आप मुझे अपना भाई समझ करके, ठीक है ना, मुझे अपने परिवार का सदस्य मान करके आप याद करिएगा। मैं पूरी तरह से आपको सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ, ये मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, है ना। बिल्कुल जी, तो ये पूरा सिस्टम आपके सामने, ठीक है ना, बिल्कुल जी बिल्कुल। तो ये पूरा सिस्टम है। और जो बच्चे अभी, जो बच्चियां अभी ट्वेल्थ में हैं वो भी फॉर्म अप्लाई कर सकती है, ट्वेल्थ पास आउट है तो वो भी फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं, है ना, बिल्कुल जी। इसके बाद में इसमें मिनिमम ट्वेल्थ में परसेंटेज 50 या उससे ऊपर है तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, बिल्कुल जी। ये पूरा सिस्टम है, है ना। ये पूरा इसका नोटिफिकेशन आपको मैं दिखा रहा हूँ। सबसे पहले नीट के नंबरों के बेस पे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, है ना। इसके बाद में एक नॉर्मल टेस्ट लिया जाएगा एमएनएस के द्वारा। उस टेस्ट होने के बाद में जो है साइकोलॉजिकल असेसमेंट होगा और इंटरव्यू होगा, है ना। और इसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और फिर सीधा आपको एडमिशन दे दिया जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल जी बिल्कुल। जो आपकी लास्ट मेरिट बनेगी वो आपकी मेरिट नीट और इसके अलावा जनरल इंटेलेक्चुअल और जनरल इंग्लिश के नंबर और इंटरव्यू के नंबर, इन सभी को जोड़ करके और फाइनल आपकी मेरिट बनेगी और उसी मेरिट के थ्रू आपको जो है सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है, बिल्कुल। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you again. और कुछ मेरे, मेरी बच्चियां जो थी, मेरी बहनें जो थी, वो पूछ रही थी कि सर Vijay Education का ऐप किस नाम से है, तो Vijay Education का ऐप जो है वो Vijay Education के नाम से ही गूगल प्ले स्टोर पर है। आप ऐप डाउनलोड करके रखना। बहुत ही जल्द एक सप्ताह के अंदर अंदर हम मिलिट्री नर्सिंग सर्विस की अलग से एक टेस्ट सीरीज और पूरा एडमिशन का एक अलग से सेशन जो है वो बनाने वाले हैं और उस कोर्स में एडमिशन की प्रक्रिया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया, मेडिकल फिटनेस को लेकर के, है ना, हर एक गाइडेंस आपको उसमें मिलेगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद।